Hello everyone, welcome back to all of you. My name is Yash और आज हम इस वीडियो में Objects and Classes के बारे में देखने वाले हैं। मैं आपको Object and Classes से इंट्रोड्यूस कराऊंगा और आपको Object and Classes का कैसे यूज़ करते हैं आपको बताऊंगा प्रोग्राम की हेल्प से। हम एक प्रोग्राम बना रहे होंगे इस वीडियो में जिसकी हेल्प से आप बेहतर समझ पाएंगे कि Object and Classes क्या होते हैं। तो मैं वीडियो को शुरू करता हूँ और बताता हूँ कि Object and Classes क्या है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि क्लासेस क्या है। क्लास कोई भी एक ऐसी चीज़ है जो Objects के बिहेवियर को या प्रॉपर्टीज़ को डिस्क्राइब करता है और क्लास एक ऑब्जेक्ट का ब्लूप्रिंट बोल सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि ऑब्जेक्ट क्या होता है, तो अभी के लिए आप इतना समझ लीजिए कि क्लास जो है वो ऑब्जेक्ट का ब्लूप्रिंट है और क्लास किसी भी ऑब्जेक्ट के प्रॉपर्टीज़ या बिहेवियर को डिफाइन करता है या डिस्क्राइब करता है। ऑब्जेक्ट पे आते हैं, ऑब्जेक्ट क्या है? तो ऑब्जेक्ट कोई भी रियल वर्ल्ड एंटिटी है जिसके पास कुछ प्रॉपर्टीज़ हों, कुछ एट्रीब्यूट्स हों, उसे हम ऑब्जेक्ट बोल सकते हैं। तो हम एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं कि Object and Classes क्या होते हैं एक्चुअल में। मान लीजिए आपके पास एक पर्सन नाम की क्लास है। अब पर्सन के पास कुछ एट्रीब्यूट्स होंगे, कुछ प्रॉपर्टीज़ होंगे, आप बोल सकते हैं। जैसे पर्सन के पास नेम होगा, कुछ एज होगी उसकी, वो किस शहर में रहता है, सिटी होगी, वो क्या जेंडर है उसका, जेंडर होगा, कुछ मोबाइल नंबर होगा और तरह तरह की चीज़ें होंगी। तो पर्सन के पास क्या नेम है, क्या एज है, क्या सिटी है, क्या जेंडर है, अगर हम ये सारी प्रॉपर्टीज़ डिफाइन कर रहे हैं पर्सन क्लास में, तो ये एक ऑब्जेक्ट के प्रॉपर्टीज़ को हम डिफाइन कर रहे हैं। लेकिन अगर हम इसमें वैल्यूज़ नहीं दे रहे हैं तो हम इस चीज़ को ऑब्जेक्ट नहीं बोल सकते। तो आप समझ रहे होंगे कि पर्सन जो है वो क्लास है, उसके पास कुछ नेम है, कोई एज है उसकी, वो किस शहर में रहता है, सिटी है, जेंडर है। अब मान लीजिए जो पर्सन है उसका नेम जो है वो जॉन है। एग्जाम्पल की हेल्प से आप समझ सकते हैं, ये मैंने यहाँ पे इमेज दिखाया हुआ है आपको स्क्रीन पे। उसकी एज मान लेते हैं 35 है, वो दिल्ली में रहता है और जेंडर मेल है। तो अब हमने इसको वैल्यूज़ दे दी, इसके प्रॉपर्टीज़ या इसके एट्रीब्यूट्स को कुछ वैल्यूज़ दे दी। नेम में मैंने जॉन जॉन असाइन कर दिया तो ये नेम हो गया पर्सन का, उसकी एज 35 हो गई, वो सिटी दिल्ली में रहता है और उसका जेंडर मेल है। तो ये जो बन गया ये एक ऑब्जेक्ट हो गया। तो आप बोल सकते हैं कि पर्सन जो है वो क्लास है और ये जो वैल्यूज़ जो हमने असाइन कर दी है इसके बाद हमने इसे एक ऑब्जेक्ट बना दिया है, तो ये ऑब्जेक्ट हो जाएगा। ऐसे ही हम बोल सकते हैं कि ये एक ऑब्जेक्ट है जिसका नेम है देसी, इसकी एज 20 है, पुणे में इस पुणे इसकी सिटी है और इसका जो जेंडर है वो फीमेल है। तो आपको आइडिया लग गया होगा classes and objects क्या होते हैं। तो अब हम इक्लिप्स के तरफ बढ़ते हैं और अपने प्रोग्राम को बनाते हैं और आपको मैं डिस्क्राइब करता हूँ, समझाता हूँ कि classes and objects आप कैसे बना सकते हैं अपने प्रोग्राम में।
तो मैं स्विच कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने स्टूडेंट एग्जाम्पल नाम की एक क्लास बना रखी है पहले से। अब मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे एक स्टूडेंट नाम की क्लास बना लेता हूँ। तो क्लास बनाने के लिए क्लास कीवर्ड लिखूँगा मैं, क्लास स्टूडेंट और कर्ली ब्रैकेट्स लगाने वाला हूँ। अब क्या करूँगा, स्टूडेंट के पास कुछ रोल नंबर होगा, तो हम रोल के नाम से उसको एक वेरिएबल बना लेते हैं जो कि इंटीजर टाइप का होगा। उसका कुछ नेम होगा, तो स्ट्रिंग नेम, चलिए नेम नहीं देते हैं, ऑब्जेक्ट जब बनाएंगे तब हम उसको नेम से बना देंगे तो वो आपको बेहतर समझ में आएगा। अभी आपके अभी के लिए आप अपने इतना समझ लीजिए कि हम नेम नहीं देने वाले हैं। तो उसकी कुछ एज होगी। आ, अब क्या हो सकता है, और, और वो कुछ जेंडर होगा उसका, तो क्या टाइप का बना लेते हैं हम, क्या क्या जेंडर। तो ये कुछ मैंने प्रॉपर्टीज़ डिफाइन कर दी किसी स्टूडेंट क्लास की। अब हम क्या करेंगे, इसमें कुछ गेटर्स एंड सेटर्स मेथड बना लेते हैं। और गेटर्स एंड सेटर्स मेथड बनाने के लिए आपको राइट क्लिक करना है, सिंपली सोर्स पे जाना है और यहाँ पे आइए और ये आपको दिख रहा होगा जनरेट गेटर्स एंड सेटर्स, इस पर क्लिक कर दीजिए। एंड सिंपली आपको जिस चीज़ जिस वेरिएबल के लिए भी आपको गेटर एंड सेटर मेथड बनाने हैं उसको आप टिक कर सकते हैं यहाँ से, या फिर आप सिलेक्ट ऑल करके सारे वेरिएबल्स के लिए भी बना सकते हैं और यहाँ पे जनरेट पे क्लिक कर दीजिए। तो ये गेटर्स एंड सेटर्स मेथड बन चुके हैं। तो अभी आपको दिस के बारे में नहीं पता होगा तो मैं दिस हटा देता हूँ यहाँ से और यहाँ पे कुछ और ले लेता हूँ मैं। मान लीजिए मैं यहाँ पे ले लेता हूँ आर से रोल नंबर के लिए ले लेता हूँ, तो यहाँ पे मैं दिस हटा देता हूँ और इसको आर से रिप्लेस कर देता हूँ। इसको भी एज के लिए ए से रिप्रेजेंट कर लेते हैं हम इसे, और यहाँ पे भी ए कर देता हूँ और दिस डॉट एज हटा देता हूँ मैं, यहाँ से भी हटाऊँगा मैं, इसको जी कर लेते हैं और ये जी हो गया। अब क्या करूँगा मैं, अब ये मैंने एक क्लास बना दी है स्टूडेंट टाइप की। अब मैं इसका ऑब्जेक्ट बनाने वाला हूँ और ऑब्जेक्ट बनाना मैंने आपको स्कैनर क्लास के लिए बताया है, पहले के कुछ वीडियोस में मैंने बताया था कि स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट बनाने के लिए न्यू कीवर्ड का यूज़ करेंगे। तो सिमिलरली हम वैसे ही ऑब्जेक्ट बनाने वाले हैं इस क्लास का। तो ऑब्जेक्ट बनाने के लिए आपको क्या लिखना है, सबसे पहले स्टूडेंट जो भी क्लास का आप ऑब्जेक्ट बना रहे हैं उस क्लास का नेम लिखिए। स्टूडेंट नाम की क्लास का हम ऑब्जेक्ट बना रहे हैं और ऑब्जेक्ट का नाम हम रख ले रहे हैं, मान लीजिए ऑब्जेक्ट का नाम रख लेते हैं Mohan equals to new student और यहाँ पे ये हमारा ऑब्जेक्ट रेडी हो गया, जो कि स्टूडेंट टाइप का ऑब्जेक्ट बनाया हुआ है हमने। अब हम क्या करने वाले हैं, इसमें कुछ वैल्यूज़ असाइन करेंगे हम। तो वैल्यूज़ असाइन करने के लिए क्या करेंगे, मोहन डॉट इसके अंदर के क्लास के अंदर के मेथड्स को कॉल करने वाले हैं। अगर हमें इसको रोल नंबर, एज और जेंडर इसको प्रोवाइड करना है इस क्लास को, तो हमें क्या करना होगा, इस ऑब्जेक्ट को, ये जो ऑब्जेक्ट का हमने रेफरेंस वेरिएबल बनाया है उसकी हेल्प से हम इसको कॉल कर सकते हैं। तो हम लिखेंगे मोहन और उसके बाद सिंप और उसके बाद सिंपली ऑब्जेक्ट का नाम। तो हमें रोल नंबर सेट करना है, रोल नंबर कॉल करने वाले हम इस मेथड को। तो Mohan dot set and roll number, और यहाँ पे हम पास करेंगे, मान लीजिए उसका रोल नंबर है एट। फिर हम मोहन की एज डिफाइन कर लेते हैं, एज सेट कर लेते हैं कुछ, तो सेट एज लिखने वाले हैं हम यहाँ पे, और एज मान लीजिए उसकी सिक्सटीन ईयर्स। और मोहन के पास कुछ आई थिंक मैंने कुछ मिस्टेक कर दी यहाँ पे, एरर दे रहा है ये, get age type is not applicable for argument int. ओ मैंने यहाँ पे गेट एज कर दिया, यहाँ पे सेट एज होने होगा। ओके नाउ इट्स फाइन. अब हम इसका जेंडर सेट कर लेते हैं, तो सेट जेंडर क्या नेम था एक बार मैं देख लेता हूँ, सेट जेंडर, ओके। और यहाँ पे पास करने वाला हूँ मैं एम। तो ये मैंने जो है इसको कैपिटल कर लेता हूँ मैं, कैपिटल एम। तो ये मैंने एक ऑब्जेक्ट बनाया स्टूडेंट टाइप का, जो ऑब्जेक्ट है उसका रेफरेंस वेरिएबल मोहन है और उसके पास कुछ रोल नंबर होगा, कुछ एज होगा, कुछ जेंडर होगा। सिमिलरली हम एक और ऑब्जेक्ट बना लेते हैं स्टूडेंट टाइप का, स्टूडेंट जिसका नाम मान लेते हैं आए हैं दिव्या इक्वल्स टू न्यू दिव्या, और हम दिव्या को कुछ रोल नंबर असाइन करवाने वाले हैं। तो सेट रोल नंबर, तो रोल नंबर होने वाला है मान लीजिए ट्वेल्व, कुछ एज होगी, तो सेट एज फंक्शन को कॉल करेंगे हम यहाँ पे, और एज मान लीजिए एटीन, और जेंडर सेट करेंगे दिव्या डॉट सेट जेंडर की हेल्प से, और यहाँ पे हम पास करने वाले हैं एफ। एक मिनट, मैंने यहाँ पे ब्रैकेट लगा दिया।
F. तो यहाँ से मैं नाइन इरेज कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने दिव्या लिख दिया, यहाँ स्टूडेंट आएगा। तो ये मैंने दो Objects बना लिए हैं, एक दिव्या और एक मोहन, और उनके कुछ roll number, age, gender set कर दिए हमने गेटर एंड सेटर मेथड के हेल्प से। अब हम क्या करेंगे, इन Objects का की वैल्यू को प्रिंट करवाने के लिए हम लोग सिस आउट के हेल्प से प्रिंट करवाएंगे और गेट मेथड का यूज़ करने वाले हैं उसके लिए। तो system dot out dot print Mohan dot get age, जो कि हमें एज देने वाला है मोहन की। फिर से आउट लिखूँगा मैं, कंट्रोल स्पेस करूँगा, Mohan dot get gender, gender देने वाला है। फिर से आउट लिखूँगा मैं, कंट्रोल स्पेस, फिर से लिखूँगा Mohan dot get roll number. तो यहाँ पे वो रोल नंबर मिल जाएगा हमें। फिर उसके बाद सिमिलरली हम दिव्या के लिए भी ऐसे ही करने वाले हैं, system dot out dot print L N Divya dot get age sys out Divya dot get gender and sys out Divya dot get roll number get roll. तो ये जो है आपको वैल्यूज़ देने वाला है। तो हम इसको कंपाइल एंड रन करवा के चेक करते हैं क्या आउटपुट आ रहा है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं एज जो है वो मोहन की 16 है, जेंडर जो है वो मेल है जो एम से मैंने सेट किया हुआ था, और इसका जो रोल नंबर है वो 8 है। सिमिलरली दिव्या की एज 18 है, जेंडर फीमेल है और एज जो है सॉरी एज एज 18 है, जेंडर फीमेल है एंड रोल नंबर जो है वो 12 है। तो इस तरह से आप समझ चुकेंगे कि classes and object क्या होते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.